अस्सलाम viewers, welcome back to my channel. तो कैसे हैं आप सब? मैं उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। और आज हम बना रहे हैं मटर पुलाव की एक और यूनिक सी रेसिपी। ठंडी का मौसम चल रहा है और मटर आजकल हर जगह अवेलेबल है। तो इस यूनिक सी रेसिपी को जब आप अपने घर वालों को बनाकर खिलाओगे तो आपकी घर वाले आपकी तारीफ़ करते नहीं थकेंगे। इस रेसिपी को बनाना बहुत ही आसान है फ्रेंड्स। और आगे बढ़ने से पहले अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन भी ज़रूर प्रेस कर देना। इसको मैं कढ़ाई में बना रही हूँ, आप अपनी पसंद के किसी भी बर्तन में बना सकते हैं। तो इसमें मैं ऐड कर दूँगी आधा कप रिफाइंड ऑयल, आप इसमें घी भी ऐड कर सकते हो। तेल गर्म होने के बाद इसमें हम कुछ खड़े गरम मसाले ऐड करेंगे। एक बड़ी इलायची, पाँच इसमें मैंने लौंग ऐड किया है, तीन छोटी इलायची और दस से बारह काली मिर्च, दो तेज पत्ता और एक चम्मच सफ़ेद ज़ीरा ऐड किया है। और इसको 30 से 40 सेकेंड फ्राई कर लेंगे ताकि जो फ्लेवर है वो ऑयल में आ जाए। और अब मैंने एक बड़ा स्लाइस किया हुआ प्याज इसमें ऐड कर दिया है। प्याज को गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई कर लेंगे। यहाँ पर हमारे प्याज फ्राई हो चुके हैं और अब मैं इसमें डाल रही हूँ एक चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट। अदरक लहसुन का पेस्ट डालने के बाद इसको हम मिला लेंगे और इसका कच्चापन जाने तक इसको हम फ्राई कर लेंगे। तो देखिए यहाँ पर प्याज भी सॉफ्ट हो गए और अदरक लहसुन का कच्चापन भी अब ख़त्म हो चुका है। तो अब मैं इसमें डाल रही हूँ छः से सात हरी मिर्ची जिसे मैंने कट करके इसमें ऐड कर लिया है। मिला लेंगे इसको। और उसके बाद मैं ऐड कर रही हूँ दो मीडियम साइज़ के टमाटर। इसको भी मिला लेंगे हम लोग। और यहीं पर मैं ऐड कर लूँगी एक चम्मच सॉल्ट, यानी नमक ऐड कर रही हूँ। और इसे मिला लेंगे, थोड़ा सा सॉफ्ट होने देंगे टमाटर को। अब ये टमाटर थोड़े सॉफ्ट हो चुके हैं और मैं इसमें ऐड कर लूँगी मटर। और ये मटर मैंने लिया है, एक कटोरी मटर मैंने लिया है। और इसको मिक्स करके तीन से चार मिनट मटर को भी हम मसालों के साथ भून लेंगे। मटर भूनने के बाद अब मैं इसमें ऐड कर रही हूँ तीन ग्लास पानी। अच्छे से मिला लेंगे।
इसके बाद इसमें मैं डाल रही हूँ आधे नींबू का रस। नींबू का रस डालने से चावल बहुत ही खिले खिले बनते हैं और उसके बाद ये सीक्रेट इंग्रेडिएंट्स, इसे कहते हैं पत्थर का फूल। तो ये आपको किसी भी पंसारी के दुकान पे मिल जाएगा, यहाँ जहाँ पर आपको मसाले मिलते हैं वहीं पर ये मिल जाएगा और इससे बहुत ही अच्छी खुशबू आती है। इसके बाद इसमें मैं चावल ऐड कर रही हूँ और चावलों को मैंने आधे घंटे पहले भिगो दिया था। ये बासमती राइस है और मैंने डेढ़ गिलास चावल लिया है, इसलिए मैंने इस, इसमें तीन गिलास पानी डाला है। तो चावलों के हिसाब से पानी बराबर है, तो इतने ही पानी में चावल बहुत ही खिले खिले और अच्छे पक जाएँगे। तो अब हम इसको मिला लेंगे अच्छी तरीके से और इसमें बॉयल आएगा, उसके बाद हम इसे ढक देंगे। और यहीं पे हमें नमक वगैरह भी चेक कर लेना है और अगर कम है नमक तो इसमें डाल लेंगे। तो यहाँ पर मुझे कम लग रहा था इसलिए मैंने ऐड कर दिया। चावल में बॉयल आने लगा और अब मैं इसको ढककर हाई फ्लेम पे पका लूँगी पानी के सूखने तक। तो देखिए पानी एकदम ड्राई हो चुका है। तो अब हम क्या करेंगे, इसको एकदम स्लो आंच पे इसको ढक के 10-15 मिनट और पका लेंगे। और 10 मिनट के बाद देखिए फ्रेंड्स कितना शानदार मज़ेदार बनकर ये तैयार हुआ है मटर पुलाव। तो आप भी ज़रूर ट्राई कीजिएगा और कमेंट करके अपने फीडबैक ज़रूर शेयर कीजिएगा। वीडियो अगर अच्छी लगी हो तो मेरे चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर कर लें और आने वाली सभी वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन ज़रूर प्रेस कर लें। मैं मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में।